आदे कृष्णा साथियों मैं भी कृष्णा ग्यान सारा चैनल में आपका स्वागत करती हूँ कैसे हैं आप आपके अच्छे स्वाथ और सुखा जीवन की मंगल कामना करती हूँ आपके रभने इस देवों को कोटी कोटी नवन करते वे बड़ों को परणाम करते वे वीडिय ना जाए अभी आप सभी वरत और पर जितने भी आ रहे हैं सबकी कथाएं मैं आपके साथ शेयर करने हूँ सुबह आट वजे आपके पास वीडियो आ जाती है कथा के साथ तो अगर आप वरत रखते हैं तो भी कथा को जरूर सुन लीजेगा और व्रत नहीं रखते हैं तो मातम क्या है शिरी कृष्ण कहने लगे यह राजन आशार कृष्ण एकाची का नाम योगिनी है इसके व्रत से समस्त पाप नश्ट हो जाते हैं यह इस लोग में भोग और पड़ लोग में मुक्ति देने वाली है मैं तीनों लोकों में यह प्रसिद है मैं तुमसे पुराणों में वर्नर की हुई कथा कहता हूँ ध्यार पुर्वक सुने तो कथा प्रारम करते हैं हाथ में चावल ले लिजेगा और एक पुष्प ले लिजेगा और कथा के पश्चाथ वह आप भवान के समख्ष रखने के बाद किसी प्लांट में डाल दीजेगा और यदि आप कथा यथा बत नहीं सुन रहे हैं घर में बैठकर तो फिर आप जैसे भी सुन रहें लेकिन पूरे मंग से सुनिएगा सर्वधाम की अलकापुरी नामक नगरी में कुबेर नाम का एक राजा रहता था मैं शिप भक्त था और प्रती दिन शिप की पूजा किया करता था हेम नाम क से हाथ से विनोद तथा रमन करने लगा इधर राजा उसकी दुपहर तक रहा देखता रहा अंत में राजा कुबेर ने सेवकों को आग्या दी तुम लोग जाकर माली के ना आने कारण पता करो क्योंकि वैं अभी तक पुश्प लेकर नहीं आया सेवकों ने कहा कि महाराज के अति कामि है अपनी इस्त्री के साथ हाथ से विनोद और रमड करना होगा यह सुनकर कुबेर ने कुरोधित होकर उसे ब्लाया हें माली राजा के वैसे कापता हुआ पस्तित हुआ राजा कुबेर नेकरोध में आकर कॉरे पापी नीच कामी तुने मेरे परमपूजनी स्वर्ख से पतन हो गया और मैं उसी शन प्रत्वी पर गिर गया भूतल पर आते ही उसके शरीर में श्वेत पोड हो गया उसकी इस्त्री भी उसी समय अंतर ध्यान पोगे मृति लोग में आकर माली ने महान दुख भोगे भ्याना का जंगल में जाकर बिना अन और जलके भटकता रहा रात्री को निंद्रा भी नहीं आती थी परंतु शिवजी की पूजा के प्रभाव से उसको पिछले जन की स्मृति का क्यान अवेश्य रहा गूंते खुंते एक द अंडे रिशी बोले तुप ने ऐसा कौन सा पाप किया है जिसके प्रभाव से यह हालत हो गई हिम माली ने सारा वरतांद कह सुनाया यह सुनकर रिशी बोले निश्य थी तूने मेरे सम्मुक सत्ते वचन कहें हैं इसलिए तेरे उधार के लिए मैं एक वरत बताता हूं यद प्रसन होकर मुनी को साश्टांग प्रणाम किया मुनी ने उसे सन्हें के साथ उठाया है माली ने मुनी के कथा अनुसार विदी पूर्वक योगनी एकाच्षी का व्रत किया इस व्रत के प्रभाव से अपने पुराने स्वारूप में आकर वे अपनी इस्त्री के साथ प्राबर फल देता है इसके व्रत से समस्त पाप दूर हो जाते हैं और अंतने स्वर्ग प्राप्त होता है बोलो श्री हरी विश्नु भगवान की जैलवर श्रीक विश्न जी महाराज की जैए यह कथा पूर्ण हुई वैयोगनी एकाच्षी के कथा को सुनियेगा और पाप करना के साथ आप पुरत करें न करें कथा वर्षा से आज के लिए इतना इजाज़त दीजे आशा करती हूं यह वीडियो निश्चेद आपके लिए उप्योगी साभीत होगी इसको संभाल के रख लीजेगा जबी एक आच्षी आएगी तो कथा को ज़रूर श्रुबन वीडियो चे लिए तो लाइक कीजिया कमेंट बॉक्स में ओम नमवगते वासु देवाई अपने इस देव का स्वन टर्नप बिल्कुल वात बोलेगा इश्वर आपकी पतत करें